कि अलो आपक सभी अच्छे से होंगे उसी सीरीज को हम कंटिन्यू कर रहे हैं और इसमें अभी तक हम जो है क्वेशिन नूमर 90 तक कवर कर चुके और कुर्सिज करेंगे कि आग आने वाले प्रिशिंस कुछ डिटल से सौल करें सो दा आपकी कंसर्ट चल्कलर भी डेहतर हो सकते हैं विश्य नूमर 91 से देखते हैं हमारे पास इस दो नहीं किवर्य चाहिए तक हम आपास था इस बीच में यह यहां पर रिले इन जनल तो हमारे पास या तो अब यहां पर यह जो रिली है यह फॉल्ट कंडिशन आ गया इस पॉल्ट कंडिशन पर शेंस और सेंसिंग करने के लिए इसके संसिटिविटी बेहतर हो नहीं कि पर शेंस करके जल्दी से जल्दी सेंस करें इसके लिए स्वीड के होने चाहिए यह बी सही बात है और साती साधे करने के बाद ऑपरेशन या मैं फुर्ट को जो है ओकंड़ कर सके सर्गी बेकर को आपरेट करके इसकी रिलाविलेटी भी दाहतर हो नहीं तो यह तीन कंडिशन को हमें उपांच समय देखने को मज़े लिकिन लीनियर टेक कोई लेना देना लेना अबस्तु हमारा पास एक मारा पास दिया हुआ है एक शिस्टम है हमारा कास 132 कवी का करक मालक के ताइब तर्फिकण डाया है. इसकी उजा जित पुए ay मजकी यहां पहकी निया फिटानलों. इंडक्राइब इंडक्राइब तर्फिकरण के ता लाया हमाल मालक केतना है. में वालती है नियी हाने फोल फेंट इसके एक्रोस जो वोल्टेज आएगा वो बिल्ट बताना है इप दा इंस्टेनियस वेल्यो अफ तर मैंगेटाइजिंग करन्ट और फाइप एंट्रूर इस इंट्रूर इसको इस्टेंटली इंट्रूर कर दिया गया अगर हमारे पास लोड है या लोड है और उसको नेचुरल करन्ट प्रूसिंग जीरो इस्टेंट से आने से पहले अगर इंट्रूर कर दिया जाता है तो इस एफेक्ट को हम बोलते हैं करन्ट चॉपिंग और करन्ट चॉपिंग के कारण जो मैगनेटिक फिल्ड के अनर्जी है वो एपियर होगी किसमें यहां पर आजाएगे हाप से किसको इसके कारण हाई रीक स्ट्राइकिंग गोल्डिज एपिर होगा एक्रोज दर सर्कि के कोंटेक्ट के अपरोज आई इस ट्राइकिंग गोल्डिज अपिर होगा तो आर्फ जो हमारे पास एस्टेंगे सोने वाले की वाले की वापिस रीश्ट्राइब कर जाएगी और अगर आपका डाइलेक्रिक इस्ट जाएता नेगवा सब्सक्राइब करता है तो रेट में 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 लाइगे जिन करेंट जो करन्ट है वो ट्रांस्वार मर से ड्रेलेटेड है संट्रिक्टर हो या नावा इन देखका हुआ है अभी यह बताना है कि यह जो बोल्डे जाएगा यह वोल्डेज डी वैल्यू क्या हो हो इस पाटाले इस पाल आए इस्टेंगी यह ए यहां पर आपके पास यहां पर कितना आने वाला है एक बात देखेंगें तो यहां पर अगर आप देखोगे यहां पर 100 KV से घरक आपकेंगे यहां पर ईंदू कंन का मैंचेटी है वी दीयो प् surprisingly हमरे पास करेक्णा सी आपकेंडहीक आपकें पीट यहां पर बात आपकेंगें अगर Knowing c ghost करने के लिए या फिर अच्छे से काम करने के लिए डायलेक्टिक अज़ेंगे तो इसका कोई कंडिशन नहीं रहेगा फिर तो सब्सक्राइब करने का भूब ही जब आप इस में से जू रब्तरिंग गरण सब्सक्राइब करने क्या लोकिंछ तर्साइब हर लिए करने कि आखने कार बागए वुण का यह देगे का सिस्ट्वन को इन power can be transferred from one end to another end when the reactance of the line is कोई पी लाई है आकी पास इसक्पराँ से transfer विए power यह resistance है यह reactance है आर, GX, VS, VR और यह पी आपको maximum power transfer विए sending end to receiver पहले power का जो express आनाता है विएफिपराँ आता है Vs, VR upon Z, Mose Z, cos Theta minus delta वार्ट पर्ली यह पावर जो है हमरेखा शरीचेवर यह मौर्ट जो रहेगा अंडरूरट आज़क्वर प्लेस प्लेस इसक्वर रीयक्ते इसकी वैल्यो चाहिए तो जो जो हमारे पास है वह किसे रेलेटेट है जो त्रांसमिशन लैंट ने इस्ट क्यों ने इस्ट गूट एक पास क्या रहता है एक फिप्टी हर्ट्स फॉर टर्बो जनरेटर एक अधर थार्टी एम्वी थार्टी फांट वांट विए आपके पास वोल्टेज है है से हैं अधर नाइन किलो वाट किलो जूल पर की आप ऐसा लिख सेथे हैं क्या बोला गया है हमारे पास गिवन डेटा क्या है गिवन डेटा है और फॉर पोल आपके पास थर्मो जनरेटर है के वी रेटिंग जिसका हमारे पास वैल्यू है है 30 मवर और वोल्टेज है गिवाण कि अबहां नाइन किलो स्वेश आपके अब हमारे पास झाल जूल इसको आप ऐसा भी लेख सकते नाईन मेगा जूल पर ऐन्ग उससे कोई फराइगा क्यूंकि एदर क्लोजूल पर गिजाद तो या मेगाजूल इनर्जी चाहिए से मेगा जोल पर मने को मल्टिप्लाइ करोगे किस से अब चलेगा मेगा जोल पर कुछ देखतें नेस्ट कुछिशन के साथ साथ हमें यह भी इक विशन के बारे में मालू होना था है और पुछ बीशिक्स इसके बारे को कुछिशन बनते हैं नेक्स कुछिशन दिखेंगा जारा प्लीश विच वन आप दो फॉलोविंग इस नौद एंग्जम्पल उपर नेवल नेजी डाइट इस नोटने दी या फिर आप जब तक जहान है दुनिया है युनिवर्स यह तब तक रिनेवल एनर्जी रहेगी सोलर एनर्जी होगे विंड एनर्जी होगई यह फिर जियो थर्मल एनर्जी यह भी इस को एनरजी को एनरजी को अफिंचनल वोलते हैं एसा हमारे पास D option – तेखिन जो नेके नुकलेट, सोलर में जियो तरबल ये आवरा पासने निव लेघी सेशन, next question DU नेंगते हैं हमारी पास् next question आमारी पास जो रहेगा, that is, there are additional losses that arise from the non-uniform current distribution in the conductors and the core losses are generated in the higher end due to the distortion of magnetic flux distortion is from the load current such losses are known as still losses, friction losses, still load losses, windage losses. अब देखते हैं यहां पर हमरे पास S-Question घान सकते होगा. हालां कि Question 2 हमें देखते ही समझ में आ रहा है Friction and Windage Losses, Mechanical Losses होता है, Flux के घान नहीं होता है. Still Losses 5 का कोई Loss नहीं होता है. Answer तो हमरे पास Still Losses है. लेकिन इस Question का Physical Significance का है हूँ हम समझने की कुर्शिस का. Actually जब भी हमारे पास जैसे DC Machine consider कर लीटे है. DC Machine में Normally at No Load Condition में वैसे तूँ Winding होती है, एक Field Winding होती है, एक हमारे पास Armature Winding. Field Winding में Field Flux Produce होता है, Field Flux का जो Distribution रहता है, और एक Armature Flux Produce होता है, जिसका Distribution जोए ट्रेंगुलर रहता है. यह आपके पास देखने होता है, एस तरह से थोड़ा सा approximate बना रहे हैं, यह है, यह देखने को बलेगा. यह प्याइस प्लएक आपके तो, रयजल् decides इस तरह से रहता है, यह थो अ कि यहूं पर लाह शोन पिश्चा में काफ़र, कि यह देखने को मात कुच होती है. यहां पर यह इस तरह से और move इस तरह से तो यहां पर हमारे पास पहले प्र Commerce Perm Chain यह था और इसmente हमारे पास यह आगा तो फ्लक्षझ दिंशिति जो है हमारे पहले प्राइब अब अब हमारे पास देंसिटी आगे लेवल उफ करेंट बढ़ना है लेवल पर बढ़ना तो उसके कारणब बढ़ेंगे फ्लेक्स कर जो एप्रोक्सिमेटली हम जो है ऐसा लिख सकते हैं कि आरे लोसे बीए श्परिट डरक हम जा रहे हैं तो फ्लेक्स टेंसिती रहा है उसकी वज़े से आरे लोसे में जो इंक्रीमेंट होता है यह आपास आइरल नोसिस में जो इंक्रीमेंट हो रहा है यह मतलब मेंगनेटिक फ्लॉक्स डिस्टिशन की वज़े से जो लिश्टोट्शन आ रहा है साथ ही साथ जो है यहां पर जो हमारे पास डिस्टिशन की वज़े से जो He 욕 Εक्ट्रा कर ड्राच ौन इक वह उनिकाए यह डिश्ट्रा का रहें Are you इस एक्स्तर कॉपल सिसार है देटेज इन दौनों के कांट यहां अपास इस दाफ शुब इस लोग्रीटि सब्सक्राइब इस जिसकी और अजिस की तो यह कोंश्टेंट परिमेडियू है इस एक जिए ऐसा ही बूला गया एक फूरे कोईल करट एंड ने रिजल्ट इन प्लिंक इस एक बोला गया एक एक कोईल लिटी एक से से करेंट पर रही है अब तो उस केस में एनरजी और को एनरजी पर एनरजी पहले तो यह समझते हैं कि एनरजी का मतलब है और एनरजी का मतलब है जो आप एनरजी इन्पुट कर रहे हैं और हमारे पास चार्ज जो भी मेडियम है उसके वज़े से जो एनरजी है इसको हम जैनली ऐसा लेकिन लेकिन में क्या होता है जब हमारे पास मैगनेटिक वाइंडिक तो चाहिए होती है और वाइंडिंग में हाफ एला ही स्कोएर से सूर करते हैं यह हमारे पास आवेलेबल और यह संभ जब करते हैं अब जब हमारे पास एहर थे मेडियम होता है उसकेस میں एनरजी और इनर्जी दोनों जो है एक्षा है और भी दाव और आता है यह हमारे पास देखने को मिलेगा यहां पर आपके पास लेनियर करवाता है एनर्जी और टोनों का जो है वैल्यू या एक्वल रहेगा हमारे पास लेकिन जब भी यह मेंगनेटिक विल्ट जिसमें परेमिविलिटी अवैलेबल हो उसकेस में यह दोनों एक्वल नहीं रहे ना ठीक है एर ऐसे मेडियों के लिए एक्वल रहे था ढृस् बीटियों करेंद्विल और जर्विल्टिट अब और्से शोयविल्ट मेंटों Might of a इस। तरह सो लिवाहता है जिसमें पूर्म मशीन है तो जो महरका पार इस्टेटर का पार अंदर वह रोटीन है हमारे पास यह रोटुस्टीर और का पार्ट है तो रोट्र का पार्ट जो निकले हैं तो पार्ट और यहां पर नॉन सेलियेंट फोल यहां पर रोटर का इसा है सिलेंटिकल तो रोटर इसलेंट्रिकल है और फूल हमारे सिट थूप आप इसके बहुत ही बढ़िया होते हैं उससे हाप समझ सकते हो काफी आसान है मेंस्ट कुश्चिन देखेंगा प्रफॉर्मेंस क्राटेश्टिक्स ऑफ डीसी जन्रेटर हैस्ट डीसी जन्रेटर जिसमें सबसे पहले तो यहां पर सेप्रेटली एक्साइट डीसी जन्रेटर रहे हैं और यहां पर आपके पास जो है यह हमारे पास आर्मेटर वाइंडिंग अंदर और यहां पर लोड करण पिताएगी अब हमें यह बताना है कि सबसे पहले इंटर्नल करेटिस्टिक्स को देखते इंटर्नल करेटिस्टिक्स का मतलब जब लोड नहीं लोड नहीं है तो फेल्ड करण फ्लोड यह लोड करण जीरो होगी तो लोड करण के बीच में यह द्यान लगता तो नो लोड कंडिशन में जो इंडिव बहुता है यहां पर इंडिव होगा और वोल्टेज जो हैं आपका करण जो है इन दोनों की बीच में ए वर्सेस आई एक की बीच में लोड के जाती है जनल यह कॉंशेंट रहती हमारे पास इस तरह से और बात में सैचुरेशन रिजन आता है एड कॉंशेंट इस पिड़ बढ़ाते जाओ कि तो यह करव थोड़ा सा उपर चलता जाए तो इ लोड साफिक पर करंटigorीख है आल और वोल्टिज ऑगी कना इना करंट घाल और वोल्टिज वर्सेज जो रहेखा उसको नोर्ट के दिक्टिक्स रह जो अठाट बोल रहा व्यजोंट अटérence मीश्टिक्स ना इक्स्तार प्र प्र जो गई तर्मिनल गोडिज्ट की चिर्में की बीच गई चो बगाई के नहीं होता है तो चोब प्रेट करन्ट भी तो हम जो है के वल लोड कर्डिशन में ड्रॉप करते हैं एक टूफिप्टी वोल्ट फिप्टी किलोवाट सौर्ट संट कंपाउंड डीसी जनरेटर सौर्ट संट कंपाउंड डीसी जनरेटर कैसा बनेगा यह शीरीज फिल्ड वैंडिंग है जिसका रेजिस्टेंच स्थी और से जरेए यह आर्मिचर जिसमें हमारे पास रवी वैंडिंग है यह टर्मिनल वोल्टेज वी है और यहां पर सिरीज फ्लक्स है स्ट्ट्ट्ट से ठीक है यहां पर जो करण जा रही है डिट इस आई एस और यहां पर जो रिजारी आर्मिटर करण जनरेटर है तो हम ऐसा बनाएं यह आई एक डागराम बना दिया अब क्या देटा दिये वाले वोले को फिटी वोल्ट यह तो रेटिंग है रेटिंग हमें साथ आनरे कि रेटिंग इस अलमेश विद रेस्पेक्ट तो आउट आर्मिटर अजिस्टेंस 0.05 ohm शिरीजर अजिस्टेंस शिरीज फिल्ड रिस्टेंस 0.05 ohm और संड फिल्ड रिस्टेंस 130 ohm what is the value of total current supplied by the generator यह total current जो जनरेटर सप्लाई कर रहा है बतला आर्मिट सब्सक्राइब और ब्रस कॉंटेक्ट ड्रॉप जो है दूवोल्ट है एक ब्रस में हमारे पास दूवोल्ट कर रहा है दूवोल्ट इदर हो रहा है तो टूटल चाहा है ठीक है अब यह कैसे पता किया ज है कैसे अउट्पट पाउर जो होती है भी इल होती है और आएल जो ही हमारे पास पी नोड़ पॉन अपन वी आउट्पुट इप्टी थाउजन है और यहां पर हमारे पास तूफिटीका व्ल्ट प्रोट्ट है यहां कई टूंड़हूंड्री रादिश निकाल दो आपान यहां पर जो दूसांपे फ्लोर यह ना इसमें जो वोल्टेज ड्रोफ होगा उसको एड़ कर दो थाइसों वोल्ट थाइसों वोल्ट तो यह मिल रहेगा यह आपके पास रहेगा तूफिटी प्लस तूहंड्रेड इंटो यह जाएगा तैन तूश्टी वोल्ट आपको हमरे रहेगा रहेगा ब्यार मतलब ब्यार अच्छ तूश्टी एपॉन थर्टी तू एंपिर आजाएगा और यह कर्ण दोसुन ध्राइड डोसुन ध्राइड तूप्रों कोई आंसर कि दिया हुआ है दोसुन दोसुन is in a generating mode and induction machine operate as generator बिल्कुल साही बात है हमारे पास ऐसा होता है जो तो यह जो मोड रहता है जीरो से वन की बीच में डेट इस दो मोट रहता है तो बीकिन रहता है और इदर जो मोड रहता है यह जाने टिंग मोट का बाता है जब आपके पास इंडेकिन मोट की साफ रहता है जाब रोटर स्पीट ग्रेटर देन ओजाए सिंग्रोन अश्वाइब नेकिटिव नेगेटिव होगा रोटर का इनकिटिव होगा सिंपल सी बात है रोटर का उनेकिटिव होने का मतलब क्या है रोटर की तरफ पावर्फलू होग रहा है प्रप्रटर जो है पावर कर रहा है किसको करें का रोटर के सब्लाइब कर रहा है तो इस टिटिर की तरफ जारी है मतलब इस जनरेटर बन गया उल्टा वार तो जनरेटर का वहता है जब से लिए नेगीटिविटी लेज देन जी रोडी विल विद्विट राइट आपसर मैं एक त्रीफेज 60 हर्ट्स एक त्रीफेज 60 हर्ट्स 25 HP स्टार कलेक्टेड इंडेक्शन मोटर ऑपरेट एट इस आफ इसपीड ओप अल्मोस्ट एटीन हंडेड़ आप साफ इसपीड एट नो लोड कंडिशन नो लोड इस पीड जो है वह आपके पास एटीन हंडेड़ आप लोड कंडिशन में जो स्पीड है वह आपके पास है 1650 एक त्रीफेज की इंडेक्शर मोटर नमबर ओपोल्स आप दो मोटर इस पोल्स कैसे निकालते हैं पूस्त तो तब निकाल सकते हो न जब एनस इस इपनटी है पी आपको निकाल लें हैं आपको एनस पता ही नहीं है क हाँ से लिए यह आप कभी भी देखना नो लॉड कंडिशन पे जो स्पीड होती है वो नीरल ली को तो सिंक्रोल जाएक ना राजाएगा नहीं होगी सिंक्रोन से इस्पीड जो था एक जाल होगी सिलिप जब बहुत कम हो नो लोड पे आपके वास लिप काम हो तो यह आप तो यह अफ्रोक्शिमेट इटिव मिलएं इस जो पॉल लागर से थी टाइम्स और इस ना तो आपके पास फॉर पोल आपको देखने को बिलेगा उसको एक बार और सॉल कर लेता है इस तो फूर्ट वाट वाइट विए था इस्टार कनेक्टेट बढ़ा कुशन है और अबजेक्टिव में कुशह नहीं कि देंकिन आंसर बहुत चोटा सब्सक्राइब देखेगा द्यांसर समझेगा एट्रीवेज था फिर्ट्स फिटीए विए स्टार कनेक्टेट से लिग स्टीनिकल सिंट्रों चुनरे और में चरी एक्टेस जो है वह आपके पास 2.19 ओम पर फैस देखेट बहुत इस पॉंट 1 थी तामस आफ हर्मेच रिट्यक्टेंस चेट इसका 0.137 से प्लिप्लेट रमिचर रिजिस्टेंस इस नेगलेजिबल आलसो इगनोर दारी शी शी श और हमारे पास तो सिंक्रोन से रिएक्षम पर से अपको बतानों से रिकॉन ये ACT एंस पर से आपके वेगा आपके पास को रहेगा अर्व कीशिया पर हमारे पस यह कितना है यह हमंत पास दिव अगभए 0137 तो यह जो भी आएगा यह 0.3 आजाएगा आपके पास इन दोनों को एड़ करिएगा 0.2.19 प्रिएगा आपके पास 2.49 आपके पास 2.49 आपके पास अचसेश इस इन देग्रोंगे स्टैस है नियुट इस इस ने आपके बूले इस ने एक पुर देख टेख थे जरा कि फूर्ड कमिटेटिट डी सी मसीन इस टिटर इफ रिवेटेड फोल्स एंड एंड्स आपको क्या बोलेंगे उसको यह हुए पताना है तो इसका डाइग्राम देखते हैं हमारे पास इसका क्या मतलब है डाइग्राम देख्के आपको जयाद़ क्लिर ट्रेंग यह यहां से पूल को स्थार्ट करते फिर यहां पे प्लका सपूर्ट हमें मिलता है और यहां पर हम जो है तरा काया तर्फ जाय लेगा उसको का एरिया विलेगा उसके पॉल सुब आटेन और कंपेस पूल आर्क पोल आर्क भी तो हमारे पास एक अंगूलर दिस्टेंस अन्य पार टू है इस आउटर साइड कम्पोनेंट को हम क्या बोलत है पूलते भी आइस next question देखेगा, in left winding there are many paths in parallel through the armature winding as there are number of tools in such a left winding the current in armature coil is let us consider there are 16 coils and poor parallel path जितने parallel path होंगे उतना ही हमारे पास number of tools होंगे ठाने लेड़ पांडी में ऐसा होता है everywhere jeśli एक और आप डिस्चुबुड करोगे तो आप किस तरह से करोगे चार parallel path में इस तरह से डिस्चुबुड करोगे जितने parallel path होते हैं उतने ही हमारे पास यहां पर बिडिस देखने को मिलती है यह जितने हि पूल्स होते हैं उतने ही आप Arbel fight देखने को मिलते हैं अगर मालीजी यहाँ पर जो 2012 कर and Iiec वहर एक पैरलेल पाथ में जाएगी चार पैर पैरलेल पाथ जैसा कुछ इनमा भुनाक जाए चार पेरलल पात है अगर मा लीजिए आई यह बाई पूर हो जाएगा और एन नमबर ऑफ पेरलल पात है तो आए एन यह बाई आई हो जाएगा है तो कि या हमारे पास पूछा एक एल्ट एक अर्मेटर के डिवाइद आ ते नमब फोल्स या फिर इक्वल number of poles number of pole के करेंट कैसे डिवाइड हुगी ना number of pole के करेंट कैसे इतुल हुगी equal to the armature current divided by the number of poles यह पे नुबर अपर नुबर अपर सी so what will be the right answer C will be the right answer इसे आपके पास बहुत सारे स्लोट से हम प्रॉपर्डी नहीं बना पारें इस तरह से आपके पास बहुत सारे स्लोट से ऐसे करके 54 दो है कि इफ इप इडिज लैफ वांदिंग सिंगल टर्ड कॉइल सिंगल टर्ड मतलब आपके पास हर एक स्लोट में कोईल का एक हम इनी आर्मिचाश तो डाल रिक्वाइड इसका मतलब चोवल स्लोट है हर एक स्लोट में एक टर्ड आ रहा है udah आ रहा है काईल कैसे बनती है कोईल में दो कोईल साइड है तो पास कोईल साइड होती है सक एक टर्ण आ रहा हुआ दूसरी नोट कॉन दूसरा इसे करके एक कॉईल तो चौवंज रोट में कितनी कोईल बनेगी लेकिन अभी कितना है इस कुछ है लेकिन अभी काफी बड़ा कुछ है लेकिन देखते हैं लोड करेंट आपको क्या दिया हुआ है यह यह देटा कीवन है दो सो तीस मोल्ट है इसके पास लोड करेंट है पॉइंट सेवन फाइफ एंपिर आपके पास जो है यह आपको देखने को मिलेगा संट करेंट इस नौन डैट आर्मिटर रिजिस्टेंस इस पॉइंट पावर दिसिपिटेट अक्रोस फिल्ड विंदिंग 590 वाट देशी संट मोटर इस तो बी इक्विट विद विद दे मैनुली अपरेंट वेरीबल रिजिस्टर यहां भी एक वेरीबल रिजिस्टर है उससी इसको सप्लाई दिया जा रहा है 200 पीस बोल्ट सप्लाई दे रह हुआ है यह स्टरटिंग रेजिस्टेस करना होना चाहिए कि सू दैट आर्मेचर करण्ट जो जार रही है तो दैट इनीचिल आर्मीचर करण्ट डस्मों अचीज़ दओन फेले हम 15 % परसेंट मेंकाल सुर इस रहेंचर करन्ट कि इतनी होगे 37.5 मैंस कर दोगे 0.75 यह आप यह आगे 36.75 अब क्या बोलागे कि आपकी यह जो आर्मिचर करण्ट है निशन आर्मिचर करण्ट यह रेटेड आर्मिचर करण्ट की 150 परसेंट नहीं होगी चाहिए स्टार्टिंग करेंट 150 परसेंट से ज्यादा नहीं बना चाहिए तो 150 परसेंट ओफ रेटेड करण्ट का अगर आप देखोगे तो हमारे पास है यह आजाएगा 55.125 यहीं हमें पूछा था कि जो है आपके पास बताओ कि 150 परसेंट तक आर्मिचर करेंट निकाल दो उसका 150 परसेंट कर लो और बड़ा कुश्य ने लेकिन आंसर बहुत शोटा 55.125 एंपयर एंड इस दा इंड आप टूड़े सेशन यह मसें के फूशन होते हैं और वी विल मीट तुबारों तिल देन थैंक यू सो मच इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एप लिंक है वहां इस आप को डाउनोड करो और वहां पर वेरियस पोर्सेंस आपको में लेंगे एस डिजाएड क्रेस्ट लीजिए डिटेल कोश लीजिए एंडिजिवल सब्जेक्ट वाइस पर देखने को मिलेगा और यहां पर हमा